हेलो बच्चों, तो नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या है, energy level diagram for the molecular orbital. ठीक है, अब क्या करना है, हमने डिफरेंट मॉलिक्यूल की जो एनर्जी है उनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है, पर क्या होना चाहिए, अब मोर देन 14 इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। तो हम जो molecular orbital energy level diagram है तो उसको हम कैसे बनाएँगे उसके बारे में हम डिटेल में इसमें पढ़ेंगे। ठीक है, I hope आपको अच्छा लगेगा वीडियो, क्योंकि इस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ठीक है, तो इसमें जो हमें इंक्रीजिंग एनर्जी, जो इंक्रीजिंग ऑर्डर है एनर्जी का, वो कैसे हम सीक्वेंसली लिखेंगे उसको हमें, हमें अपने माइंड में रखना पड़ेगा कि ये ऐसे करेंगे हम। ठीक है, जैसे हमने पिछला जो आ, मैंने वीडियो बनाया था वो बनाया था energy level diagram for molecular orbital के लिए ही बनाया था, पर उसमें क्या होना चाहिए, 14 इलेक्ट्रॉन से अगर कम होते हैं, ठीक है, तो उसके लिए एनर्जी एनर्जी लेवल डायग्राम के बारे में मैंने आपको डिटेल में बताया था उसमें। ठीक है, तो इसमें भी जैसे सिग्मा वन एस, फिर सिग्मा स्टार वन एस की एनर्जी इससे ज़्यादा होगी, फिर सिग्मा टू एस की एनर्जी, फिर सिग्मा स्टार टू एस की एनर्जी, फिर सिग्मा टू पी जेड और यहाँ पाई टू पी एक्स और इक्वल टू इक्वल होगी इन दोनों की energy, pi two P X और पाई टू पी वाई की एनर्जी। ठीक है, उसके बाद इससे ज़्यादा एनर्जी हो जाएगी pi star two P X और pi star two P X की एनर्जी, दोनों pi X, pi star two P X और pi star two P Y की एनर्जी इक्वल होगी। उसके बाद sigma star two P Z. तो ये सीक्वेंस आपको लर्न करना पड़ेगा। मैं आपको बता देती हूँ, मैंने जो पिछला जो वीडियो बनाया था वो बनाया था, अगर आपके लेस देन 14 इलेक्ट्रॉन होते हैं तो आप कैसे ये जो एनर्जी का जो ऑर्डर है वो कैसे याद करोगे। तो सिर्फ इसमें एक ही डिफरेंस है। देखो दोनों को अगर हम कंपेयर करते हैं तो इसमें भी वन एस है, सिग्मा वन एस इसमें भी है, sigma star one S, sigma star one S, फिर sigma two S, sigma two S, sigma star two S, sigma star two S. यहाँ तक तो दोनों की एनर्जी का जो ऑर्डर है वो सेम है, बट ये अब डिफरेंस कहाँ आया, अब यहाँ जो अगर मोर देन 14 इलेक्ट्रॉन है तो यहाँ पे इसकी एनर्जी इससे ज़्यादा आएगी। ठीक है, इससे इस सिग्मा स्टार टू एस से ज़्यादा एनर्जी किसकी आएगी, सिग्मा टू पी एक्स की। बट जो अगर हमारा लेस देन फोर्टीन इलेक्ट्रॉन है तो ये वाली एनर्जी ज़्यादा आएगी। इसके बाद ये वाली energy pi two P X और पाई टू पी वाई, बस यही डिफरेंस है और तो सेम ही है, मतलब ये एनर्जी इससे कम आ जाएगी। और यहाँ pi two P X, pi star two P Y, इनकी एनर्जी दोनों की सेम, और ये pi star two P Z, ठीक है। तो जब हम ये एनर्जी लेवल डायग्राम बनाएंगे तो आपको ज़्यादा क्लियर होगा। जैसे हमें पता है ये एनर्जी एनर्जी है, एनर्जी ऊपर की साइड को क्या होगी, इंक्रीज होगी। तो सबसे पहले हम किसके लिए बनाएंगे एनर्जी लेवल डायग्राम, जो molecular orbital energy level diagram है, जैसे मैं बता देती हूँ आपको सिग्मा वन एस के लिए। तो यहाँ पे मैं क्या कर देती हूँ, ये आ गया सिग्मा वन एस के लिए, ये वन एस वन एस, ठीक है। ये आ गया हमारा एटॉमिक orbital, दो एटॉमिक orbital, तो रिजल्टेंट में हमें दो ही molecular orbital मिलेंगे, जैसे कि आपको पहले ही इस चीज़ का पता है, ठीक है। तो ये आ गया हमारा molecular orbital, ठीक है। और यहाँ पे भी molecular orbital, ठीक है, ये molecular orbital और यहाँ पे भी molecular orbital. आपको पता है यहाँ पे जो molecular orbital बनेगा वो बनेगा बॉन्डिंग molecular orbital, मतलब सिग्मा वन एस, और यहाँ पे सिग्मा स्टार वन एस, ठीक है, सिग्मा स्टार वन एस। वैसे ही अब हम किसके लिए लेंगे, अब हम टू एस के लिए लेंगे, टू एस और सिग्मा स्टार टू एस के लिए। तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा एटॉमिक orbital टू एस के लिए, ठीक है, और यहाँ पे एटॉमिक orbital टू एस के लिए, ठीक है। और ऐसे ये ऐसे, तो आपको पता है sigma two S bonding molecular orbital है और इसकी एनर्जी क्या होती है, कम। तो यहाँ पे आ जाएगा सिग्मा टू एस और यहाँ आ जाएगा सिग्मा स्टार टू एस, ठीक है। यहाँ तक आपको I hope clear हो गया होगा। उसके बाद पी ऑर्बिटल, ये तो दोनों सेम ही बनेंगे molecular orbital वन एस और टू एस के लिए, पर टू पी ऑर्बिटल में क्या आ गया, अब ये आ गया आपका टू पी, टू पी और ये टू पी एटॉमिक orbital. तो देखो यहाँ पे अब एनर्जी क्या आ जाएगी, लोअर एनर्जी की किस किसकी है अब, अब यहाँ आएगा सिग्मा टू पी जेड, मतलब यहाँ पे एक ही बॉक्स आएगा, किस कौन सा आएगा ये sigma two P Z, sigma two P Z, और ये ऐसे, ठीक है।
और इसके बाद आ जाएगी एनर्जी इसकी ज़्यादा पाई टू पी एक्स और इक्वल आ जाएगी पाई टू पी वाई, मतलब इसमें दो बॉक्स बनेंगे ऐसे, ठीक है। किस किस के, पाई टू पी एक्स और पाई टू पी वाई, ठीक है, पाई टू पी वाई। फिर इसके बाद किसकी एनर्जी आ जाएगी, pi star two P X और pi two, pi star two P Y, मतलब टू बॉक्स बनेंगे, pi star two P X और pi star two P Y, ठीक है। और इसके बाद किसकी एनर्जी आ जाएगी, pi star two P Z, मतलब एक बॉक्स बनेगा ऐसे, और यहाँ क्या आ जाएगा, sigma star two P Z. Okay, तो आई होप आपको ये समझ आ गया होगा वीडियो। सिर्फ डिफरेंस है यहाँ पे देखो क्या रेशो बन रही है, one ratio two ratio two ratio one, ठीक है। मतलब इस तरह भी रख सकते हैं याद, पर इस तरह से हमें ज़्यादा आइडिया नहीं होता है। तो अगर हम इस वाले सीक्वेंस को अगर हम अपने माइंड में रखते हैं तो हमें मतलब ये जो एनर्जी लेवल डायग्राम बनाने में कोई डिफ़िकल्टी नहीं आएगी। ओके, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.